हेलो एब्रीवन आप सभी का स्वागत है टिया लर्निंग गलासेज में दोस्तो आज हम आप लोग को सिखाने वाले हैं एसे लेकर जेद दगवार्ड मेनी जो के बहुत ही इंपोडेंट है और सिखना भी जरूरी है और इस वीडियो में आप लोग इंगलिस डेटिंग पढ़ना भी सिख जाएंगे किसका साउंड कैसे निकलता है तो आएए हम बेगर टैम वेस्ट किये वे कर लेते हैं वीडियो को स्टार्ट पहला है एपेल कैसे पढ़ना है एपेल जिसका मतलब होता है सेव बॉय कैसे पढ़ना है बॉय जिसका मतलब होता है लड़का बुक कैसे पढ़ना है बुक जिसका मतलब होता है किताब बॉल कैसे पढ़ना है बॉल जिसका मतलब होता है गेन कैट कैसे पढ़ना है कैट जिसका मतलब होता है बिल्ली कार कैसे पढ़ना है कार जिसका मतलब होता है कार डॉग कैसे पढ़ना है डॉग जिसका मतलब होता है गुद्दा एलिफेंट कैसे पढ़ना है एलिफेंट जिसका मतलब होता है हाती इगल कैसे पढ़ना है इगल जिसका मतलब होता है चील फॉक्स कैसे पढ़ना है फॉक्स जिसका मतलब होता है लोमडी फिश कैसे पढ़ना है फिश जिसका मतलब होता है मचली ग्रेफ्स कैसे पढ़ना है ग्रेफ्स जिसका मतलब होता है अंगूर ग्लास कैसे पढ़ना है ग्लास जिसका मतलब होता है सीसा House, कैसे पढ़ना है house, जिसका मतलब होता है घर Horse, कैसे पढ़ना है horse, जिसका मतलब होता है घोरा Ice cream, कैसे पढ़ना है ice cream, जिसका मतलब होता है मलाई बरफ Joker, कैसे पढ़ना है जोकर, जिसका मतलब होता है जोकर जग कैसे पढ़ना है जग जिसका मतलब होता है जग काइट कैसे पढ़ना है काइट जिसका मतलब होता है पतंग लायन कैसे पढ़ना है लायन जिसका मतलब होता है शेर मेंगो कैसे पढ़ना है मेंगो जिसका मतलब होता है आम नेश्ट कैसे पढ़ना है नेश्ट जिसका मतलब होता है गोंसला नीब कैसे पढ़ना है नीब जिसका मतलब होता है नीब ओरेंज कैसे पढ़ना है ओरेंज जिसका मतलब होता है सन्तरा पेरोट कैसे पढ़ना है पेरोट जिसका मतलब होता है दोता Queen, कैसे पढ़ना है? Queen, जिसका मतलब होता है? Rani Rabbit, कैसे पढ़ना है? Rabbit, जिसका मतलब होता है? Ghost Red, कैसे पढ़ना है? Red, जिसका मतलब होता है? Chua Ship, कैसे पढ़ना है? Ship, जिसका मतलब होता है? Jahaj Sunflowers, कैसे पढ़ना है? Sunflower, जिसका मतलब बता है स्वेज मुखी Tree, कैसे पढ़ना है? Tree, जिसका मतलब बता है? Pared Umbrella, कैसे पढ़ना है? Umbrella, जिसका मतलब बता है? छाता Violin, कैसे पढ़ना है? Violin, जिसका मतलब बता है? शरंगी वाच, कैसे पढ़ना है वाच, जिसका मतलब होता है घड़ी याठ, कैसे पढ़ना है याठ, जिसका मतलब होता है नाव जेबरा, कैसे पढ़ना है जेबरा, जिसका मतलब होता है जेबरा आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई आज बाई